लास्ट लेक्चर में हमारे पास हमने स्टडी कर रहे थे अबाउट op amp के बारे में, और हम <clears throat> हम पहुँच गए थे characteristics of an ideal op amp. तो ideal op amp के जो फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक हमारे पास क्या है वो ये है, the open loop voltage gain is infinite. Open loop का मीनिंग क्या होता है? ओपन लूप का मीनिंग ये होता है हमारे पास कि जब हमारे पास आउटपुट वोल्टेज का एक proportion, basically I will tell you what is an open loop. Open loop का मीनिंग ये होता है हमारे पास when input section and output section are independent, यानी कि इनपुट आउटपुट पे डिपेंड नहीं करती हमारे पास। बेसिकली आपने स्टडी किया होगा फीडबैक सर्किट, उसमें क्या होता है हमारे पास, मान लीजिए आपने वी इनपुट अप्लाई कर दी और आपको इसको इसने कर दिया एम्पलीफाई, ये आपका op amp, मान लीजिए आपका ये op amp है, इसने इसको एम्पलीफाई कर दिया और हमें मिल गई वी आउटपुट। तो बेसिकली इन फीडबैक सर्किट हम क्या करते हैं, इस आउटपुट की मान लीजिए वी नोट बाय में कोई एन है हमारे पास, वो हमने क्या करते हैं वापस प्रोवाइड कर दी है इनपुट के अंदर। इससे क्या होगा आपका, जो आपका वी इनपुट है V I plus V O by में एन हो गया आपका, तो आपका अब ये इनपुट बढ़ गया तो आपका आउटपुट और बढ़ जाएगा और एक चैन सी बन गई हमारे पास। तो इसे बोलते हैं फीडबैक सर्किट, जिसमें हम इसको उससे फीड कर रहे हैं, यानी कि इनपुट है वो आउटपुट पे डिपेंड कर रही है। अगर ऐसा केस है हमारे पास उसे हम बोलते हैं क्लोज्ड लूप। क्लोज्ड लूप अगर ऐसा कोई सीन नहीं है, मतलब कि जो इनपुट आउटपुट पर डिपेंड नहीं करती, उसे हम बोलते हैं ओपन लूप, उसे हम बोलते हैं ओपन लूप। तो क्या बोल रहा है, ओपन लूप वोल्टेज गेन क्या होती है, इनफाइनाइट होती है। वोल्टेज गेन क्या होती है, output voltage by input voltage क्या होती है, इनफाइनाइट। इसे बोलते हैं A zero, A zero equal to infinite. ठीक है, अगला है हमारे पास इनपुट रेजिस्टेंस इज इनफाइनाइट। तो इनपुट सेक्शन यानी कि फर्स्ट स्टेज के अंदर जो हमारे पास रेजिस्टेंस होता है वो क्या होता है आपका, इनफाइनाइट होता है हमारे पास। और ideal op amp का हमने मॉडल यहाँ पे दिखा रखा है, वही आपका op amp है, 1 2 3 4 5 हमारे पास टर्मिनल है, ये आपका वी वन है, ये वी टू है। इसको एन क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि नेगेटिव है, पी का मतलब पॉजिटिव है हमारे पास। और वी डी क्या होता है, V D means difference of these two voltages, I can say V N minus V P, कितना आपका जीरो है। ठीक है, वी डी कितना आपका जीरो है हमारे पास।
अच्छा वी आउटपुट क्या होगा हमारे पास? A naught into V D और वैसी बात है गेन क्या होता है? गेन होता है आपका, हम जानते हैं क्योंकि क्योंकि हम जानते हैं गेन क्या होता है हमारे पास? आउटपुट वोल्टेज बटे में इनपुट वोल्टेज। इनपुट वोल्टेज कितनी है हमारे पास यहाँ पर? वो है डिफरेंशियल वोल्टेज यानी कि V D V D तो it implies we note आपका आ जाएगा ए नोट इंटू में वी डी ठीक है? और ये अगेन टू टर्मिनल्स हमारे पास बाइसिंग के लिए यूज करते हैं, ठीक है? तो क्या दिख रहा है आपको? डिफरेंशियल वोल्टेज जीरो है। अगर ये आपकी जीरो होगी तो आपका गेन क्या हो जाएगा? इनफाइनाइट हो जाएगा ना। समथिंग अपॉन जीरो क्या होता है? इनफाइनाइट होता है हमारे पास, ठीक है? Next, the amplifier draws no current, I is equal to zero. Amplifier का खुद का करंट क्या होता है? जीरो होता है। ऑब्वियस सी बात है, आई क्या होता है? करंट होता है वोल्टेज बाय रेजिस्टेंस। अगर वोल्टेज जीरो है हमारे पास तो वोल्टेज बाय में कुछ भी कर दो आप, वो जीरो ही आएगा। तो करंट क्या है? जीरो है, यानी कि एम्पलीफायर है, op amp है, वो कोई भी करंट ड्रॉ नहीं करता है। ये दिखा रखा आई क्या है? V D by R I है, जीरो बटे इन्फिनिटी क्या होता है? जीरो ही होता है आपका। Next, the output resistance is negligible. और आउटपुट के अंदर जो रेजिस्टेंस है वो क्या होता है? नेग्लिजिबल होता है, जीरो होता है। The gain A naught remains constant and is not a function of frequency. जो गेन की वैल्यू है हमेशा कांस्टेंट रहती है। जो आपने इनपुट सिग्नल दिया है उसकी फ्रिक्वेंसी क्या है? 50 हर्ट्ज है, 60 हर्ट्ज है, 100 है, 1000 है, 1 लाख है, उस फ्रिक्वेंसी की वैल्यू पे डिपेंड नहीं करती है। Bandwidth of voltage gain is infinite. Voltage gain की बैंडविड्थ क्या होती है? बैंडविड्थ क्या होती है? बैंडविड्थ यानी कि फ्रिक्वेंसी की वो रेंज जहां पर वोल्टेज गेन क्या हो, कांस्टेंट हो। अगर बैंडविड्थ इन्फिनिटी कर दी हमने, यानी कि इनफाइनाइट रेंज ऑफ फ्रिक्वेंसी के लिए वोल्टेज गेन क्या कांस्टेंट है, यानी कि वोल्टेज गेन क्या आपका हमेशा ही कांस्टेंट है। तो इन दोनों लाइनों का मीनिंग आपस में मिल, मिल रहा है हमारे पास, ठीक है। यानी कि यहाँ पर भी कांस्टेंट है, यहाँ पे कांस्टेंट है, फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड नहीं कर रही, फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड नहीं कर रही। op amp की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करती। टेम्परेचर के चेंज करने पर op amp की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो उसमें चेंज नहीं आएगा। C M R R common mode rejection ratio should be infinite. ये एक टर्म है जिसका रिलेशन होता है विद नॉइज। एक तो होता है सिग्नल जो हम उसको हम करते हैं एम्पलीफाई। सिग्नल के साथ साथ क्या होता है, सिग्नल में कुछ नॉइज भी होता है, यानी कि अनवांटेड जो हमें नहीं चाहिए होते हैं उसे बोलते हैं अनवांटेड सिग्नल या फिर नॉइज।
तो op amp के अंदर नॉइज की रेशो क्या होती है, जीरो होती है। और सी एम आर आर क्या होता है, वो उसका उल्टा होता है। अगर नॉइज जीरो आपका तो आपका सी एम आर आर क्या हो जाएगा, वन बाय जीरो, यानी कि इनफाइनाइट। तो इसलिए बोलते हैं सी एम आर क्या होता है आपका, जी इनफाइनाइट होता है हमारे पास। Slew rate of an ideal op amp is infinite. Ideal op amp का जो स्ल्यू रेट है वो क्या होता है आपका, इनफाइनाइट होता है। ये टर्म के बारे में बाद में पढ़ेंगे, इसको आप एक बार लिख लीजिए, ठीक है। What is slew rate, तब आपको क्लियर हो जाएगा कि इनफाइनाइट कैसे आया। तो ये थी कैरेक्टरिस्टिक्स किसकी, ideal op amp की। अब बात करेंगे characteristics of an practical op amp. Practical op amp, ठीक है। That for example I C seven four one, ये मॉडल का नाम है, op amp के मॉडल का नाम है हमारे पास। तो ये कह रहा है कि practical op amp के लिए जो आउटपुट वोल्टेज है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, डिफरेंशियल इनपुट वोल्टेज के, यानी कि we note है प्रोपोर्शनल है वी डी के। इसको हटाएँगे तो we get some constant, V naught is equal to A constant हमारे पास जो है इंटू वी डी, और वी डी क्या था, डिफरेंस ऑफ टू वोल्टेज, यानी कि V P minus V N. तो आपका we note आ गया A into V P minus V N, और इस ए को नाम दिया गया small signal voltage gain. Small signal means जो उनका डिफरेंस है, जो हमने इनपुट में सिग्नल दिया है उसकी वैल्यू क्या है, बहुत छोटी है। अब है इसका इक्विवेलेंट सर्किट। सिमिलर है हमारे पास one two three four five, one two ये इनपुट के लिए है, थ्री फोर ये बाइसिंग के लिए है, और ये आउटपुट के लिए आपका, ठीक है। तो हमने क्या किया इसके अंदर देख लीजिए, यहाँ दिया है वी एन, ये दिख रहा है आपको, ये आपका है वी एन, ये आपका है वी पी, और वी डी क्या है, इन दोनों का डिफरेंस है हमारे पास। और आई क्या है, इसमें से जो करंट फ्लो कर रहा है वो आपका आई है। ध्यान दीजिए ideal op amp के अंदर आई जो वैल्यू थी वो जीरो थी, बट practical op amp के अंदर करंट की वैल्यू जीरो नहीं होती हमारे पास। और ये दिखा रखे हैं जो हमने वी एन दिया है, वी एन के लिए हमने लगाया है एक ए सी इनपुट सोर्स, वी पी के लिए हमने लगाया है एक ए सी इनपुट सोर्स। डिफरेंस क्या है, डिफरेंस ये है कि अगर ये पॉजिटिव नेगेटिव है तो ये हो जाएगा नेगेटिव पॉजिटिव, आपस में उल्टे हैं। ये बाइसिंग के लिए लगा रखे हैं हमारे पास। और ये है इनपुट रेजिस्टेंस आर आई, और ये आपका है आउटपुट रेजिस्टेंस, ठीक है। और हमें आउटपुट जो वोल्टेज कहाँ मिलेगी, वो इस टर्मिनल और इसके बीच में हमें आउटपुट वोल्टेज मिल रही है, ठीक है। और इसका जो गेन क्या होगा हमारे पास, इसका गेन होता है ए, तो आउटपुट वोल्टेज क्या हो जाएगी, गेन इनटू में input voltage A into V D, ठीक है। और ये लिखा हुआ है वी ई लिखा हुआ है, ये एरो नहीं है, ये है वी ई, ये लाइन बीच में आ गई इसके, वी ई ई है हमारे पास ये, आगे देखो, input resistance is the equivalent resistance between differential input terminals and its value ranges between 1 mega ohm से 2 मेगा ओम। मतलब जो दो हमारे पास इनपुट टर्मिनल है, ये वाला और ये वाला, इनके बीच में जो रेजिस्टेंस है उसको हम बोलते हैं इनपुट रेजिस्टेंस आर आई, ठीक है। और उसकी वैल्यू है वो 1 मेगा ओम से 2 मेगा ओम के बीच में लाई करती है, यानी कि काफ़ी लार्ज है, क्योंकि हम जानते हैं क्योंकि 1 mega ohm is equal to ten is to power six ohm, तो काफ़ी लार्ज वैल्यू है। Input current drawn by op amp is very small and is of the order of nano ampere. तो यहाँ पे लिखा ना हमने इनपुट करंट, इसकी वैल्यू बहुत कम होती है और नैनो एम्पियर यानी कि 10 की पावर माइनस नौ एम्पियर के ऑर्डर की होती है। आउटपुट रेजिस्टेंस की जो वैल्यू है वो थेवेनिन थ्योरम के द्वारा हम कैलकुलेट करते हैं। थेवेनिन एक इलेक्ट्रिकल सर्किट के अंदर थ्योरम होती है जिसको हम यूज़ करते हैं, अ, कंप्लीट सर्कल की, सॉरी कंप्लीट सर्किट की आउटपुट रेजिस्टेंस को कैलकुलेट करने के लिए। तो जो उसकी वैल्यू होती है रेंज करती है बिटवीन 10 टू हंड्रेड ओम। क्लियर है आपका कि आउटपुट रेजिस्टेंस क्या है, इनपुट से बहुत कम है। उसके बाद है open loop differential voltage gain is of the order ten to power six, यानी कि जो ए की वैल्यू कितनी है 10 की पावर छः के बराबर है हमारे पास, यानी कि मेगा, ठीक है, मेगा में आती है इसकी वैल्यू गेन की। उसके बाद है gain of practical operational amplifier is frequency dependent. अब जो ये गेन है ये फ्रिक्वेंसी पे डिपेंड करता है। ideal op amp के अंदर जो गेन था फ्रिक्वेंसी पे डिपेंड नहीं कर रहा था, बट practical op amp के अंदर जो गेन है फ्रिक्वेंसी पे डिपेंड करता है। और ओपन लूप बैंडविड्थ कितनी होती है, 5 हर्ट्ज, यानी कि केवल 5 हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी के लिए ही गेन क्या आपका कांस्टेंट है, उसके बाद क्या गेन की वैल्यू में चेंज आ जाएगा। फिर है transfer characteristics of practical op amp. देख लीजिए, on the x axis we are having VD input voltage, on the y axis we are having output voltage and graph is a straight line, यानी कि जो आउटपुट है वो सिंपली डिपेंड करती है वीडी के ऊपर। लेकिन एक बात देखिए, यहाँ पर हमने लगा दी है हॉरिजॉन्टल लाइन, यहाँ पर ऊपर भी नीचे भी, और क्या देख रहे हैं जो ये लाइन है ये उससे ऊपर नहीं जा रही, यहाँ नहीं आ रही ना, फिर ये लाइन यहाँ पर आ रही, मतलब ये है these are the saturation voltage. देखो लिखा हुआ है यहाँ पर we saturation positive में नेगेटिव में, यानी कि जो आपकी आउटपुट वोल्टेज है इससे या तो इक्वल होगी या कम होगी, ठीक है। So V saturation the maximum voltage that can be achieved by V naught, यानी कि we not इससे ऊपर की वोल्टेज को अटेन नहीं कर सकता।
सी एम आर आर की जो वैल्यू है इसमें कितनी होती है, दस की पावर छः होती है, जबकि ideal op amp में कितनी थी आपकी, इनफाइनाइट थी। स्लू रेट की जो वैल्यू है इस केस में कितनी होती है, पॉइंट फाइव से वन होती है, ठीक है, आधे से वन के बीच में होती है। क्लियर है? तो ये थी characteristics किसकी, practical op amp की, ठीक है। तो op amp का बेसिक अगर आपको स्टडी करना है तो आप बुक को रेफर कीजिए, बुक को अच्छे से पढ़िए, आपको समझ में आ जाएगा। और अगर कोई क्वेरी है आपको, आप मुझे ग्रुप में लिख दीजिए या फिर मुझे आप कॉल कर सकते हैं। Thank you.